सीधे अब चलते हैं आपको फ्रांस के राश्पती इमानुवल मैकरॉन लैंड कर चुके हैं यह देखिए मैकरॉन जो की फर्स सेशन के बाद में अब यहाँ पर लैंड कर चुके हैं इमानुवल मैकरॉन का आने का मतलब साफ है कि जो भी डील हुई थी दो महिने पहले उन सभी डील को आगे बढ़ाया जाएगा डील कौन से थी रफैल मरीन फाइटर जेट्स और अनुप्रिया पटेल और साथी साथ आपको इमानुवल लुनाउ जो फ्रांस के अंबाजजर हैं इंडिया में वो दिखाई दे रहे हैं अनुप्रिया पटेल वहाँ पर लेने पहुंची हैं फ्रांस के राश्पती को और यह आप देखेगा कि फ्रांस के साथ में जो बाइलाटरल है वो जादा तर सिविल नूप्लियर कौपरेशन और डिफेंस डील को होगा साथ बहुत जादा समय भारत और फ्रांस के बीच में रश्या यूक्रेन वर या फिर बाकी चीजों पर नहीं होगा वो जादा से जादा फोकस्ट चाहे वह आप सोलार अलायंस बोलिए इंटरनाशनल सोलार अलायंस जो कि भारत की तरफ से और फ्रांस की तरफ से गया था और अब इमानुवल मैकरॉं जब पहुंचेंगे तो सेशन नंबर सेकेंड जो की वन फैमिली है तीन बज़े से शुरुवात होगी उसमें पार्टिसिपेट करेंगे और कई सारे जो दिपक्षिय वारता हैं उसका भी वो हिस्सा बनेंगे इमानुवल मैकरॉं एरप अब देख रहे हैं फ्रांस के रास्पती आइधिंक ये लास्ट डिग्निट्री है जी ट्वेंटी के जो की या डेली एरपोर्ट पर लैंड के ओवर टी यू शुरी बिल्कुल और तस्वीरे भी हम दिखा रहे हैं कि इस तरीके से मेहानों के पहुंचने का सलसला जारी है और Emmanuel Macron भी पहुंच चुके हैं तस्वीरे हमने देखी वहाँ पर अनुप्रिया पत्रेल उनके स्वागत के लिए वहाँ मौजूद थी और क्यूंकि पहले से ही ये तैकर लिया गया था कि मेहमानों की मेहमान नवाजी में कोई कमी नहीं रहेगी और हर एक मंत्री को ये जिम पत्रकारता क्या है? पत्रकारता का मतलब है सही जानकारी इकठा करना और तत्थे बताना पत्रकारता जितने महत्वपून दौर में है शायद पहले नहीं थी इस दौर से निकलने के लिए सिर्फ सच दिखाने की जिरूब है वो सच जो आपके हित को आगे रखे इसलिए अ अब रात नौ बजे प्राइम टाइम नहीं होगा। ये आपका टाइम होगा। के आपका टाइम नहीं होगा।